Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Time Series Analysis. फ्रेंड्स, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे basic concept on Time Series Analysis, उसके बाद इसके components पे हम बात करेंगे, उसके बाद हम methods for measurement of Time Series Analysis discuss करेंगे, उसके बाद हम ImportantQuestions डिस्कस करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशंस में आ चुके हैं। फ्रेंड्स, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है जहां पे आपको Mathematics, Statistics एंड ACCOUNTANCY पे Complete Video Lectures मिल जाएंगे। Now let us start. Now start करने से पहले सबसे पहले हम समझेंगे कि टाइम सीरीज होता क्या है। Okay, now time series is a statistical data that are arranged and presented in a chronological order. Time series क्या होता है? ये स्टैटिस्टिकल डाटा होता है जिसको हम अरेंज करते हैं और प्रेजेंट करते हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, दैट इज डेट वाइज हम प्रेजेंट करते हैं। स्टैटिस्टिकल डाटा कोई भी डाटा हो सकता है, सेल्स डाटा हो सकता है, पॉपुलेशन का डेटा हो सकता है, ओके, परचेज डेटा हो सकता है। जब हम उस डेटा को किसमें, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है डेट वाइज। जब हम किसी भी डेटा को, किसी भी स्टैटिस्टिकल डेटा को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में मींस डेट वाइज प्रेजेंट करते हैं, अरेंज करते हैं, उसको हम कहते हैं time series. Now time series analysis. Now time series analysis क्या होता है? सबसे पहले एनालिसिस का मतलब होता है future prediction. Time series analysis का मीनिंग होता है जब हमारे पास जो डेटा अवेलेबल है, ओके, उसकी हेल्प की वजह से हम फ्यूचर को, फ्यूचर के जो आने वाला है उसको प्रेडिक्ट करें, उसको हम कहते हैं time series analysis. Let us suppose that अगर हमारे पास ये गिवन है कि 2015 में आपके जो शॉप है उसकी सेल इतनी है, ओके, 2016 में इतनी है, ओके, 2017 में इतनी है, तो बताओ 2018 में कितनी होगी। ओके, तो टाइम सीरीज की हेल्प की वजह से आप ये प्रेडिक्ट कर सकते हो, आप ये एनालाइज कर सकते हो कि 2018 में आपकी शॉप की सेल कितनी होगी। Okay, let us suppose that हमारे पास जो पॉपुलेशन है वो 2015 में 1 करोड़ है, ओके, उसके बाद 2016 में 10 करोड़ से, ओके, 2017 में हमारे पास जो पॉपुलेशन है वो 20 करोड़ है, ओके, 2018 में 25 करोड़ है। अब बताइए, आपके पास ये पूछा जा सकता है कि बताइए 2019 में, ओके, 2019 में पॉपुलेशन कितनी है। ओके, तो टाइम सीरीज की हेल्प की वजह से आप ये डेटा बता सकते हो कि 2019 में आपके पास जो पॉपुलेशन है वो क्या होगी। वो कैसे जानेंगे आप? वो इस ट्रेंड की वजह से जानेंगे कि आपका जो ट्रेंड है वो किस तरह जा रहा है। ओके, उससे आप इसको जान सकते हैं कि 2019 में पॉपुलेशन कितनी होगी।
तो ये जो डेफिनेशन है इसमें क्या क्या आपको याद रखना है। सबसे पहले टाइम सीरीज क्या होता है, स्टैटिस्टिकल डेटा होता है, कोई भी डेटा होगा, ओके, पॉपुलेशन का हो, सेल्स का हो, परचेज का हो, किसी का भी एक डेटा होता है, ओके, और उसको अरेंज किया जाता है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, मींस उसको हम अरेंज करते हैं डेट वाइज। तो 2015 फिर 2016, ऐसा नहीं होगा कि 2015 पहले फिर 2012 फिर 2018, ऐसा नहीं होता है, बल्कि डेट वाइज उसको अरेंज किया जाता है over a period of time. Okay, second definition इसकी यह है, a time series is a set of observation. Time series क्या होता है, एक सेट ऑफ ऑब्जर्वेशन होता है, ओके, जिसको हम लेते हैं स्पेसिफाइड टाइम में और usually at an equal interval, और उसके जो इंटरवल होते हैं वो इक्वल होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमने सपोज हमने एक डेटा लिया 2015 में, फिर 2016 में, 2017 में, तो हर एक में जो है 1 ईयर का गैप है, ओके, एक एक ईयर के लिए हम ले रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पहले हम लेंगे 2015, फिर होगा 2017, ओके, फिर 2018, कहीं पे 2 इयर्स का गैप, कहीं पे 1 ईयर्स का गैप, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए, इक्वल इंटरवल्स में, ओके। उसके बाद सेकंड आपको ये याद रखना है कि वेरिएबल जो है वो भी सिंगल होना है, ओके। जैसे कि अगर सपोज आपने डेटा लिया है पॉपुलेशन का, तो सिर्फ पॉपुलेशन का ही डेटा हम कैलकुलेट करेंगे, उसको, उसको हम एनालाइज करेंगे। ऐसा नहीं कि कहीं पे पॉपुलेशन का, कहीं पे सेल्स का, कहीं पे परचेज का, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। एक ही वेरिएबल का हम क्या करते हैं, टाइम सीरीज लेते हैं और उसको हम फिर एनालाइज करते हैं। तो ये था आपके पास Time Series Analysis. इसमें इन शॉर्ट आपने क्या याद रखा, टाइम सीरीज क्या होता है, एक स्टैटिस्टिकल डाटा होता है, ओके, जिसको हम chronological that is date wise arrange करते हैं, ओके। उसके बाद Time Series Analysis होता क्या है, Time Series Analysis होता है कि हमारे पास जो डाटा गिवन है उसकी हेल्प की वजह से हम फ्यूचर का डेटा प्रेडिक्ट करते हैं, ओके। उसको हम कह सकते हैं कि फ्यूचर में डेटा क्या हो सकता है, उसको हम कहते हैं Time Series Analysis. उसके बाद हमारे पास आ गया components of time series. Now components of time series होता क्या है? कंपोनेंट्स ऑफ टाइम सीरीज का मतलब यह हुआ कि कौन से कॉजेज हैं हमारे पास, क्या कॉजेज हैं जिसकी वजह से टाइम सीरीज चेंज हो रहा है, वेरिएबल हो रहा है, ओके। अब हम उनको डिस्कस करेंगे। पहला है long term variation or secular trend or simple trend. पहली जो वेरिएशन होती है वो किस टाइप की होती है, लॉन्ग टर्म वेरिएशन। कभी कभार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि what is the second name या long term variation is also called as, नीचे आपको ऑप्शन दिए होंगे तो आप इनमें से सिलेक्ट करोगे सेकुलर ट्रेंड और सिंपल ट्रेंड, ओके। सेकंड हमारे पास होता है सीजनल वेरिएशन और शॉर्ट टर्म वेरिएशंस, ओके। थर्ड हमारे पास होता है साइक्लिकल वेरिएशन और फोर्थ हमारे पास होता है रैंडम और इरेगुलर वेरिएशन। नाउ अब हम सबसे पहले फर्स्ट वाले को डिस्कस करेंगे, लॉन्ग टर्म वेरिएशन और सेकुलर ट्रेंड और सिंपल ट्रेंड। नाउ सेकुलर ट्रेंड होता क्या है?
नाउ जो हमारे पास डेटा गिवन है, अगर वो डेटा या तो इंक्रीज कर रहा है या तो डिक्रीज कर रहा है, ओके, या तो स्टेगनेंट है, मींस ना बढ़ रहा है ना घट रहा है, ओके, तो उसको हम कहते हैं simple trend, that is secular trend और सिंपल ट्रेंड। ओके, जैसे हमारे पास पॉपुलेशन है, तो पॉपुलेशन क्या है, कंटिन्यूअसली बढ़ रही है, तो ये है क्या, this is a secular trend. Okay, या सपोज हमारी कोई कंपनी है, उसकी जो प्रोडक्शन है वो कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रही है, this is a secular trend. Okay, या हम बर्थ रेट की एग्जांपल लें, बर्थ रेट क्या है, कंटिन्यूअसली घट रहा है due to improvement in medical facilities, medical facilities को इंप्रूवमेंट करने की वजह से। ओके, जैसे पुराने जमाने में क्या होता था, एक घर में दस बच्चे होते थे, पांच छह बच्चे होते थे, बट आज के वक्त में दो या तीन बच्चे होंगे। ओके, उससे ज्यादा बच्चे ज्यादातर नहीं होते हैं। तो हमारे पास जो बर्थ रेट है वो घट रहा है। बर्थ रेट होता क्या है, बर्थ रेट होता है कि वन थाउजेंड पीपल्स में से कितने लोग पैदा हो रहे हैं, उसको हम कहते हैं बर्थ रेट। ओके, जो बर्थ रेट है वो कंटिन्यूअसली डिक्रीज हो रहा है, दैट इज डाउनवर्ड ट्रेंड। तो ये क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। ये सारे के सारे क्या है, ये हमारे पास है सेकुलर ट्रेंड या सिंपल ट्रेंड। नाउ अब हम यहाँ पे रीड करेंगे the general tendency of a data to increase, या तो इंक्रीज हो रहा है और डिक्रीज आर स्टैग्नेंट, या तो डिक्रीज हो रहा है या स्टैग्नेंट है over a long period of time. Okay, it's called secular trend. यहां पे मैंने एग्जांपल लिया in case of population, production and sales of product, जैसे पॉपुलेशन के केस में है, या प्रोडक्शन ऑफ सेल्स, सपोज हमारी कोई फैक्ट्री है, उसमें जो प्रोडक्शन है वो कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रही है, सेल इंक्रीज हो रही है, ओके, तो वो क्या शो करेगी, अपवर्ड टेंडेंसी शो करेगी। ओके, इसी तरह से डेथ या बर्थ रेट में, ओके, जो कि शो कर रही है डाउनवर्ड टेंडेंसी, डेथ रेट भी घट रहा है। डेथ रेट होता क्या है, डेथ रेट होता है कि एक हजार लोग में से कितने लोग मर रहे हैं। ओके, तो due to medical facilities, medical facilities की वजह से जो डेथ रेट है वो भी क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, कंटिन्यूअसली डिक्रीज कर रहा है। ओके, ऐसा नहीं कि कभी ऊपर कभी नीचे कभी ऊपर ऐसा हो रहा है, तो इसको हम कहते हैं डाउनवर्ड टेंडेंसी। ओके, तो this is our simple और सेकुलर ट्रेंड। नाउ नेक्स्ट हमारे पास है seasonal variation. Now seasonal variation क्या होता है, जब हमारे पास जो डेटा गिवन है उसके अंदर फ्लैक्चुएशंस आ रही है, उसके अंदर चेंजेस आ रही हैं विद इन अ ईयर, उसको हम कहते हैं सीजनल वेरिएशन। और ये जो सीजनल वेरिएशंस होती है ये किसी भी वजह से हो सकती है, जैसे हमारे पास होती है सीजन की वजह से, गर्मियों के मौसम में कोल्ड ड्रिंक की जो सेल है वो इंक्रीज हो जाती है और विंटर में उनकी डिक्रीज हो जाती है। हाँ, या हम गर्म कपड़ों की बात करें, जो हमारे पास गर्म कपड़े होते हैं वो सर्दियों के में इंक्रीज हो जाते हैं। ओके, और जो सर्द कपड़े होते हैं उनकी जो सेल्स है वो गर्मियों में इंक्रीज हो जाती है। ओके, जो सीजनल वेरिएशन होती है वो विद इन अ ईयर होती है। ओके।
अगर आपके पास डेटा ईयर वाइज दिया होगा, जैसे 2015, 2016, 2017, तो आप उसके अंदर सीजनल वेरिएशन को नहीं निकाल सकते हैं। ओके, जो सीजनल वेरिएशन होती है वो सिर्फ विद इन अ ईयर होती है। ओके, नाउ लेट अब पढ़ते हैं हम। Over a span of 1 year seasonal variation takes place due to the rhythmic forces which operate in a regular and periodic manner. These forces have same or almost similar pattern year after year. और हमारे पास जो ये सीजनल वेरिएशंस होती हैं वो सिमिलर रहती हैं ईयर आफ्टर ईयर। जैसे फॉर एग्जांपल अगर अप्रैल के महीने में किसी चीज की सेल अच्छी है तो वो नेक्स्ट ईयर जैसे 2018 के ईयर में जो सेल कोल्ड ड्रिंक्स की होगी वही 2019 में अप्रैल के महीने में वही सेल होगी। ओके, ऑलमोस्ट वही होगा। ओके, जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल हम ये लेंगे मई में जो सेल होगी वही, अ, 2018 के मई में जो सेल होगी वही 2019 के मई में भी वही सेल होगी। Okay, now calculation is possible if data are recorded quarterly, monthly, weekly, daily और आवरली। मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि सीजनल वेरिएशन की कैलकुलेशन तब पॉसिबल है जब हमारे पास जो डेटा गिवन है वो रिकॉर्ड किया जाए, या तो क्वार्टरली मीन 6 मंथ का, जैसे कि मैंने एग्जांपल दी थी आपको कोल्ड ड्रिंक की, गर्मियों के, अ, गर्मियों के मौसम में क्या होता है उसकी सेल काफी इंक्रीज हो जाती है और सर्दियों के मौसम में काफी डिक्रीज हो जाती है। जब हमारे पास डेटा गिवन होगा गर्मियों का भी सर्दियों का, तो हम सीजनल वेरिएशन इजीली बता सकते हैं। या मंथली हो, ओके, या वीकली हो, ओके, हफ्ते में, या डेली हो। डेली कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल दिवाली हो गई, ओके, तो दिवाली के टाइम पे क्या होता है रेस्टोरेंट्स की, ओके, या पटाखों की उस टाइम पे सेल बहुत ज्यादा हो जाती है, ओके, और बाकी <clears throat> डेज में कम होती है। ओके, यहाँ पे मैंने एग्जांपल दी है, the seasonal variation may be due to various seasons और weather condition. For example sales of cold drink, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी अच्छे से समझा दिया, सेल्स ऑफ कोल्ड ड्रिंक हो गया, would go up in summer, summer में काफी इंक्रीज उसकी सेल हो जाएगी, and go down in winter. Okay friends, अगर आपको कहीं पे भी कोई भी डाउट हो, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ व्हाट्सएप पे, वहां पे आप मुझे अपना डाउट पूछ सकते हो। नाउ नेक्स्ट हमारे पास आती है cyclical variation. Now cyclical variation क्या होता है, देखिए हर सेल का, हर सेल का क्या होता है या हर कंपनी का क्या होता है, एक अच्छे दिन होते हैं, उसको हम कहते हैं प्रॉस्पेरिटी। ओके, फिर कुछ टाइम के बाद क्या होता है, उनके बुरे दिन आने शुरू हो जाते हैं, तो वो टाइम हो गया रिसेशन। ओके, फिर वो एक टाइम होता है जिसमें उनकी बहुत बुरी हालत हो जाती है, ओके, उसको हम कहते हैं डिप्रेशन। उसके बाद फिर कुछ वो लोन लेते हैं बैंक से या कुछ ऐसी चीजें हो जाती हैं जिससे उनकी सेल फिर इंक्रीज होना शुरू हो जाती है, और जैसे पहले होती थी, ओके, जब उनके अच्छे दिन थे वैसे उनको आने स्टार्ट हो गए, तो उसको हम कहते हैं साइक्लिकल वेरिएशन। जैसे आपको मैं एक एग्जांपल देता हूं, वहां से समझाता हूं। यह हमारे पास हो गया, देखिए प्रॉस्पेरिटी, प्रॉस्पेरिटी, जिसको हम इकोनॉमिक्स में बूम भी कहते हैं। ओके, ये एक ऐसा टाइम होता है जब जो कंपनी होती है या फैक्ट्री होती है उसमें सेल बिल्कुल अपने हाई लेवल, अपने पीक लेवल पे होती है। ओके, फिर एक टाइम आता है जब उनकी सेल क्या होती है, कम होना शुरू हो जाती है, तो उसको हम कहते हैं रिसेशन। ओके, रिसेशन हो गया। फिर एक टाइम होता है जब बिल्कुल जीरो लेवल पे उनकी सेल हो जाती है। ओके, तो उसको हम कहते हैं डिप्रेशन। ओके, फिर एक टाइम आता है उनकी इंक्रीज होना शुरू हो जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं, रिकवरी। ओके, फिर हाई लेवल पहुंचता है, फिर स्टार्ट होता है, फिर ऐसे चलता रहता है। तो अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी होगी तो वहां पे आपने ये पढ़ा होगा, इसको हम कहते हैं बिजनेस साइकिल भी इसको हम कहते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूंगा यहां पे भी, सपोज हमारे पास 2010 में हमारे पास जो सेल थी वो कितनी हो रही थी, 10 लाख की हो रही थी। ओके, उसके बाद 2011 में 9 लाख हो गई। ओके, थोड़ी कम हो गई। फिर हमारे पास 2012 में हमारे पास 8 लाख हो गई। ओके, उसके बाद 2013 में ये कितनी हो गई, ये 7 लाख हो गई। ओके, फिर 2000 इसी तरह इसी तरह नीचे हो गया, तो 2018 में सपोज ये हमारे पास कितनी हो गई, बिल्कुल जीरो पे पहुंच गई। ओके, या 2 लाख रखो। ओके, जीरो पे तो कहीं भी नहीं पहुंचती है, थोड़ा थोड़ा तो हो ही जाता है। उसके बाद फिर आना शुरू हो गया, फिर 2019 में 3 लाख हो गया, फिर इसी तरह आगे बढ़ता रहा बढ़ता रहा, फिर एक टाइम आ जाता है जैसे 2030 में, तो फिर से क्या हो जाएगा, ये 10 लाख हो जाएगा। ओके, तो ये चलता रहता है, इसको हम बिजनेस साइकिल भी कहते हैं या हम इसको कहते हैं साइक्लिकल वेरिएशन। नाउ अब हम इसके टेक्स्ट को पढ़ते हैं। These variations in a time series are due to ups and down recurring after a period from time to time. Okay, though they are more or less regular. अब ये जो बिजनेस साइकिल होता है ये रेगुलर नहीं होता है, ओके, इरेगुलर होता है। ये किसी की कोई भी फैक्टर होता है, किसी के वजह से ये चलता रहता है। ओके, नॉट में यूनिफॉर्मली पीरियाडिक, ओके, यूनिफॉर्म भी नहीं होता है। These are oscillatory moments which are present in any business activity. कोई भी बिजनेस एक्टिविटी है उसमें ये अवेलेबल हो सकती है। Okay, and is termed as business cycle, और इनको हम बिजनेस साइकिल भी कहते हैं। It has got 4 phases, जैसे मैंने आपको समझाया इसमें 4 फेजेस होते हैं, जैसे प्रॉस्पेरिटी हो गया, ओके, रिसेशन हो गया, डिप्रेशन हो गया एंड रिकवरी हो गया। All these phases may last from 7 to 9 years, 7 to 9 years या इससे कम भी हो सकते हैं या ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन 4 या 5 साल से ज्यादा ही होते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, वो हमारे पास है रैंडम और इरेगुलर वेरिएशन।
अब हमारे पास जो डेटा गिवन है उसमें अचानक कोई चेंज आ जाए, दैट इज इरेगुलर वेरिएशन, अचानक रैंडम से कोई चेंज आ जाए, फ्लैक्चुएशन हो जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं, रैंडम और इरेगुलर वेरिएशन। ओके, वो जो चेंज है वो किसी की वजह से भी हो सकती है, जैसे भूकंप आ गया, ओके, अचानक वो चेंज हो गया, जैसे हमारी जो सेल थी वो पांच लाख थी, फिर छह लाख हो गई, फिर सात लाख हो गई है, फिर आठ लाख हो गई, आठ हो गई, फिर अचानक भूकंप आ गया तो सीधा एक लाख पे पहुंच गई, ओके, फिर इंक्रीज होना शुरू हो गया, ओके। तो रैंडमली कुछ होने की वजह से जब फ्लैक्चुएशंस होती हैं, जब सेल्स या जब जो डेटा हमारे पास गिवन है उसके अंदर फ्लैक्चुएशंस होती हैं, उसको हम कहते हैं रैंडम और इरेगुलर वेरिएशंस। ओके, नाउ हम पढ़ते हैं, these fluctuations are a result of unforeseen. Unforeseen होते हैं जिनके बारे में हम कल्पना नहीं कर सकते, मींस जिनके बारे में हम सोच नहीं सकते, जिनके बारे में हम देख नहीं सकते, एंड अनप्रिडिक्टेबल फोर्सेस, जिनको हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, okay, which operate in absolutely random, जो कि ऑपरेट करती हैं एब्सोल्युटली रैंडम, रैंडमली वो ऑपरेट करती हैं, ओके। या इरेटिक, इरेटिक क्या होता है? इरेटिक होता है अनप्लान्ड, एक होता है प्लान्ड, एक होता है अनप्लान्ड। तो अनप्लान्ड मैनर में वो क्या करती हैं, ऑपरेट करती हैं, okay. They do not have any pattern, उनका कोई भी पैटर्न नहीं है, वो कभी भी आ सकती है, एंड कैन नॉट बी प्रेडिक्टेड, और उनको हम ये एडवांस में उनको हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि 2019 है, आज अगर 2019 है तो 2020 में ऐसा होगा, हम बिल्कुल भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। जैसा कोरोना वायरस की एग्जांपल लो आप, अचानक से आ गया और पूरी सेल्स खत्म हो चुकी हैं, किसी ने यह प्रेडिक्ट नहीं किया था कि 2020 में क्या है, कोरोना वायरस आएगा। These variations are due to floods, ये वेरिएशन फ्लड की वजह से होगी, वार की वजह से होगी, जंग हो गई, ओके, तो जंग की वजह से क्या हो जाएगा, एकदम से जो वार इक्विपमेंट्स हैं उनकी जो प्रोडक्शन है इंक्रीज हो जाएगी, ओके, या कोई फैमिली कोई आफत आ गई, अर्थक्वेक, स्ट्राइक्स एटसेट्रा, ओके। तो ये थे हमारे पास components of time series, okay. Now अब हम डिस्कस करेंगे model of time series analysis. Now model of time series analysis होता क्या है, सबसे पहले हम इसको देखेंगे। The following are the two models which are generally used for decomposition of time series into its four components. The objective is to estimate and separate the four types of variations and to bring out the relative impact of each on the overall behavior of time series. Now, अब हमारे पास जो डेटा अवेलेबल है, ओके, उस डेटा को लेके हमने प्रेडिक्ट करना है कि आगे में ये डेटा क्या कैसा रहेगा, ओके। उसके लिए हमारे पास मेथड्स होते हैं, ओके, उनको हम डिस्कस करेंगे। और जो मॉडल है, Time Series Analysis का मॉडल है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है, हमारे पास जो चार कंपोनेंट्स हैं, दैट इज सेकुलर ट्रेंड और सिंपल ट्रेंड, दूसरा हमारे पास था सीजनल वेरिएशन, तीसरा हमारे पास था साइक्लिकल वेरिएशन एंड चौथा हमारे पास था इरेगुलर वेरिएशन। उन चार कंपोनेंट्स में उनके बीच में रिलेशन, ओके, या इंडिपेंडेंसी को देखना है। ओके, इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि आपस में जो हमारे पास चार कंपोनेंट्स हैं उनको रिलेटेड करके उनको स्टडी करेंगे। ओके, नाउ हमारे पास क्या है, दो टाइप्स के मॉडल हैं। एक हमारे पास हो गया एडिटिव मॉडल, दूसरा हमारे पास हो गया मल्टीप्लिकेटिव मॉडल। नाउ हमारे पास जो फर्स्ट मॉडल है वो क्या है, additive model. In this model it is assumed that the four components are independent of one another. हमारे पास जो फर्स्ट मॉडल है एडिटिव मॉडल, उसमें हम ये एज्यूम करते हैं कि हमारे पास जो चार कंपोनेंट्स हैं वो क्या है, इंडिपेंडेंट हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आपस में ये एक दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर गर्मियों की वजह से कोल्ड ड्रिंक की सेल इंक्रीज हो रही है तो इससे जो हमारे पास सेकुलर ट्रेंड था या साइक्लिकल वेरिएशन है, जैसे प्रोस्पेक्टिव जो बूम था, डिप्रेशन था, उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। ओके, या अगर हमारे पास प्रॉस्पेरिटी है, that is boom है, या डिप्रेशन है, ओके, या रिसेशन है, या रिकवरी हो रही है, तो उससे हमारे पास जो सीजनल वेरिएशन है उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, उसको हम कहते हैं इंडिपेंडेंट ओके कंपोनेंट्स। तो ये मॉडल क्या बोलता है, एडिटिव मॉडल क्या बोलता है कि अगर आपके पास, अगर आपकी कंपनी के अंदर ऐसा हो रहा है कि आपके पास जो चार के चार कंपोनेंट्स हैं ये अलग अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं, अलग अलग भाग रहे हैं, तो आप क्या करोगे, तो आप क्या करोगे, आप इन चारों मॉडल्स को कैलकुलेट करोगे, सम करोगे, ओके, उनको देखोगे, चारों को देखोगे, ओके, तो उस वजह से आप क्या करोगे, जो फ्यूचर का डाटा है उसको एनालाइज करोगे, उसको प्रेडिक्ट करोगे। तो इसका जो मेथड है वो ये है, T plus C plus S plus I. इसको मैंने शॉर्ट में लिखा है। ये हो गया हमारे पास सेकुलर ट्रेंड, ओके, ये हमारे पास हो गया साइक्लिकल, फिर सीजनल और इरेगुलर ट्रेंड। ओके, नेक्स्ट हमारे पास था multiplicative model. In this model it is assumed that the forces that give rise to the four types of variation are interdependent. इस मॉडल में हम ये एज्यूम करते हैं कि हमारे पास जो फोर्सेस हैं, ओके, जो हमारे पास चार फोर्सेस हैं, जो हमारे पास फोर्सेस हैं जो कि अराइज करते हैं चार टाइप ऑफ कंपोनेंट्स के, means four types of components of time series, okay, अगर वो आपस में इंटरडिपेंडेंट हैं, मींस एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर इरेगुलर वेरिएशन, जैसे कि वॉर हो गई, ओके, जंग हो गई, तो जंग की वजह से क्या हो गया, टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, ओके, तो उस वजह से जैसे कि कोल्ड ड्रिंक है उसकी सेल इंक्रीज हो गई, that is there is a seasonal variation, okay, तो इरेगुलर वेरिएशन की वजह से सीजनल वेरिएशन हो गई, मींस आपस में क्या है, डिपेंड हो गई, इंटरडिपेंडेंट हो गई। तो अगर आपके पास क्या है, मल्टीप्लिकेटिव मेथड क्या बोलता है, मल्टीप्ली सॉरी मल्टीप्लिकेटिव मॉडल बोलता है कि अगर आपकी कंपनी में या आपकी फैक्ट्री में जो चार कंपोनेंट्स हैं ये आपस में क्या है, इंटरडिपेंडेंट हैं, okay, so that overall pattern of variation in the time series is a combined result of the interaction of all forces operating on the time series. तो उस केस में आपने क्या करना है, इनको कंबाइंड आपने लेना है, क्या करना है, कंबाइंड लेना है, और उसका मैंने ये फार्मूला लिखा है T into C into S into I, okay, तो ये था हमारे पास मल्टीप्लिकेटिव मॉडल।
नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मेजरमेंट, जो methods for measurement of Time Series Analysis, उसके बाद हम ImportantQuestions डिस्कस करेंगे। ओके, सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching.